क्या आप भी भक्ति करते हो? और क्या आपने भी गुरु धारण कर लिया है और उसके बाद भी आपको अनुभव नहीं हो रहे, आपका कोई कार्य नहीं बन रहा, मंत्र जाप भी करते हो परंतु कोई सिद्धि प्राप्त नहीं हो रही और आपके जो कार्य हैं बिगड़ रहे हैं और आपको ये लगता है कि ना तो स्वप्न में दर्शन होता है देवी देवताओं का, ना ही कोई आदेश होता है और आपको ये लगता है कि हमारे दिन कुछ उल्टे से हो गए हैं, हमारे दिन खोटे लग गए हैं या फिर हमें परमात्मा की कृपा नहीं मिल रही है, तो क्या कारण हो सकता है इन सभी चीज़ों का, इस विषय पे चर्चा करेंगे। वीडियो पूरा सुनिएगा क्योंकि आपके लिए बहुत ही ज़रूरी जानकारी इसके अंदर है। बहुत सारे लोग अगर आप पूरा नहीं सुनते हो तो देखो आपको पूरा ज्ञान तो मैं नहीं कह सकती, जानकारी नहीं मिल पाती। तो जिन लोगों को अनुभव नहीं हो रहे, कारण क्या है, कारणों पर आप आज चर्चा करेंगे। देखो बहुत सारे लोग होते हैं और भगत जो है दो प्रकार के माने गए हैं। एक तो वो भगत होते हैं जिनको प्रत्यक्ष सिद्धि हो जाती है, प्रत्यक्ष दर्शन, यानी कि प्रत्यक्ष में आके कोई देवी देवता, पितृ, कुल देवी कोई भी आके आपको आदेश करती हैं और आपके कार्य फटाफट से बनते हैं। एक साधक भगत वो होते हैं जिनको कोई अनुभव नहीं होते, जिनके कार्य बिगड़ रहे हैं, पूजा पाठ कर रहे हैं, पूजा पाठ करके निराश हो चुके हैं कि हमें कोई भक्ति नहीं करनी है, हमें गुरु सही नहीं मिले, भगवान सही नहीं है, भगवान हमारी सुनता नहीं है, उनको अपने खोट नज़र नहीं आते। ये एक अभिमान का सूचक माना गया है। तो क्यों नहीं होते, कारण मैं आपको बताऊंगी कि जिनको प्रत्यक्ष सिद्धि हो जाती है, कैसे उनको प्रत्यक्ष ऐसे पता लगता है। बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि मुझे तो सपने में आके हमारी कुल देवी या देवी देवता बता देते हैं सारी चीज़ें और हमारे तो फटाक से काम बन जाते हैं। कोई भी चीज़ अगर होने वाली होती है हमें पहले ही पता चल जाता है उसका, परंतु हमें इलाज नहीं पता चल पाता है, यानी कि पूर्वाभास भी हमें हो जाता है। और अगर हम किसी को बोल देते हैं कि ये कार्य तुम्हारा कल होगा और निश्चित समय पे कल ही वो कार्य हो भी जाता है, तो ये प्रत्यक्ष सिद्धि हो गई है। कैसे मिलती है? देखो, जिनके घर में कोई पुण्य आत्मा, कोई सेवादार पहले भक्ति करके जा चुका है और अभी आप भक्ति के मार्ग में हो, क्योंकि वो एक सूक्ष्म शरीर में आप ही के घर में, क्योंकि आप उनके गोत्र के हो, आप उसी कुल के हो और वो आप ही के कुल में, आप ही के गोत्र में विद्यमान रहती है वो शक्ति, वो अंश कहीं ना कहीं। और जब आप भक्ति करना शुरू कर देते हो ना, तो वो क्या है, जागृत अवस्था में आना शुरू हो जाते हैं और आपके साथ रहना शुरू कर देते हैं। कईयों के तो सिर पे खेलने लग जाते हैं और जिनके सिर पे नहीं खेलते, कईयों को स्वप्न के माध्यम से आपके पिता के रूप में, आपके भाई के रूप में, किसी भी रूप में आकर के आपको जो है सारी चीज़ें सपन के माध्यम से वो बता देते हैं। पाँच मिनट की आपको झपकी आई और पता चल गया। आप कोई भी समस्या में हो, आपने भगवान का ध्यान किया, वो आपके सपने में किसी भी रूप में आए और आपको उसका इलाज बता के चले गए। जब आपने वो इलाज किया तो आपका जो है कार्य बन जाता है। ये प्रत्यक्ष सिद्धि के लक्षण होते हैं। अब अप्रत्यक्ष सिद्धि क्या होती है? कई लोग बहुत समय से मंत्र जाप कर रहे हैं, गुरु धारण भी कर रहे हैं, परंतु अब वो निराश हो चुके हैं कि हमें तो गुरु अच्छे नहीं मिले या फिर हमारा कार्य नहीं बनता है, या फिर वो उनको ये लगता है कि हम बहुत उच्च कोटि के, उच्च दर्जे के भगत हैं, हमारे जैसा तो कोई भगत ही नहीं है, हम तो बहुत भक्ति करते हैं, फिर भी भगवान हमारी सुनते नहीं हैं। गुरु अगर किसी बात के लिए ताड़ लताड़ लगाता है आपको कि आपको ऐसा नहीं करना है, ऐसे करना है, आप ये चीज़ छोड़ो, आप अभिमानी हो, तो उनको वो चीज़ अच्छी नहीं लगती है, वो अपने अभिमान की तरफ नहीं देखते हैं और अहंकार में जो है अंधे होते हैं। तो ये अहंकार क्या है, उनको लेकर डूब के बैठ जाता है, इसीलिए उनको अनुभव नहीं होते हैं। जहाँ अहंकार होगा वहाँ प्रभु के, परमात्मा के अनुभव हो ही नहीं सकते। दूसरी बात होती है ये। तो अप्रत्यक्ष सिद्धि ऐसा नहीं है कि आप काफ़ी समय से मंत्र जप रहे हो, आपको अनुभव नहीं हो रहा तो आपके पास सिद्धि नहीं है। सिद्धि है पर वो अप्रत्यक्ष रूप से है, आप उसका प्रयोग करने नहीं जानते हो। और जब आपको किसी गुरु के द्वारा प्रयोग सिखाया जाता है और आप उस पर विश्वास नहीं करते हो, उस प्रयोग के ऊपर आप अपना दिमाग लगाते हो कि अरे नहीं, इतने छोटे से प्रयोग से भला इतना बड़ा काम कैसे हो जाएगा, तो क्या है वो सिद्धि जो अप्रत्यक्ष सिद्धि है वो आपका कार्य नहीं करती। क्यों? क्योंकि वहाँ पे अविश्वास की भावना उत्पन्न हो गई। यकीन मानिए भगवान आपकी हर जगह रक्षा करते हैं। अब देखो मैं छोटे से उदाहरण आपको दे देती हूँ। मानिए कि किसी इंसान के पास रोजगार नहीं है, काम धंधा नहीं है, बिल्कुल बेरोजगार वो बैठा हुआ है और भगवान से रोज अरदास लगा रहे हैं, परमात्मा मेरी सरकारी नौकरी लग जाए, मेरी वो, कोई बिजनेस चल जाए या फिर मैं विदेश चला जाऊँ। बहुत सारे लोग दरबारों में जाके जैसे जहाज बांध के आ जाते हैं कि मैं विदेश चला जाऊं, नौकरी के लिए अरदास लगाते हैं, बच्चे के लिए पालने बांध देते हैं। तो वो एक विश्वास ही तो होता है परमात्मा के लिए, जहां आपको लगता है कि प्रभु भक्ति है, प्रभु का प्रेम या फिर आस्था आपकी है। और कुछ ऐसे होते हैं शिष्य बच्चे लोग भगत जिनको विश्वास ही नहीं हो पाता, जो दिमाग से ज़्यादा सोचते हैं। अगर वो प्रयोग करके देखें उस चीज़ का और विश्वास करें अपनी सिद्धि पे, तो उनको भी अनुभव होने शुरू हो जाते हैं। और जब आपको अनुभव होते हैं तो आप उन अनुभवों पर विश्वास नहीं करते, आप दिमाग लगा के सोचते हो कि क्या जो मुझे सपने में दिखा क्या वो माँ थी या क्या वो कोई और अन्य शक्ति थी, अगर वो माता होती तो मेरे काम क्यों बिगड़ रहे हैं, मेरे काम क्यों नहीं बन रहे हैं। ऐसा नहीं है कि भगवान आपको दर्शन देते हैं तो आपका काम ही बने, वो गुलाम थोड़ी ना है आपके। तो ये छोटी छोटी सी बातें होती हैं। आप जो गुरु मंत्र का जाप कर रहे हो उसको नित्य करते रहिए। अगर आप जाप करते रहे, जाप करते रहे तो आपको एक दिन प्रत्यक्ष सिद्धि भी जरूर मिलेगी। हर इंसान का दिमाग अलग होता है, हर इंसान की सोच अलग होती है, बॉडी पोस्चर जो होता है वो अलग होता है, हर चीज़ को ग्रहण करने की क्षमता भी अलग होती है। अब जिसके अंदर ज़्यादा क्षमता है, एक क्लास में बहुत सारे बच्चे हैं जो फटाफट से कैच कर लेते हैं टीचर की समझाई हुई बात और उनको अच्छे नंबरों से जो है पास होते हैं, वो फर्स्ट आते हैं, मेरिट बेस पे पास हो जाते हैं। और एक बच्चे ऐसे हैं जिनको आ, मुश्किल से बीस नंबर भी अवेलेबल, बीस परसेंट भी नहीं वो ले पाते हैं और यही कहते हैं कि नहीं नहीं टीचर हमें नहीं पढ़ाते, हमसे भेदभाव करते हैं, या फिर हमें वो अपनी कैपेबिलिटी नहीं देख सकते, अपना जो सामर्थ्य नहीं उनको पता लगता।
अपना नहीं पता लगता कि हमारे मापक में इतनी चीज़ नहीं आ सकती। अब कोई आधा किलो का मापक है और आप उसमें एक किलो अगर दूध डाल रहे हो तो वो कैसे आ जाएगा, वो बाहर उछल के आ जाएगा। उसी प्रकार से लोग जो है अपनी भावनाओं को बाहर फेंक देते हैं कि मुझे तो कोई अनुभव नहीं हो रहे, भगवान के सामने रोने लग जाएंगे, भगवान से हर समय शिकायत करने लग जाएंगे। देखो, परमात्मा के सामने भी दो तरह के भगत रोते हैं। एक तो वो रोते हैं जो हमेशा ही लालसा रखते हैं कि मेरा ये काम हो जाए भगवान, मेरा वो काम हो जाए, मेरी नौकरी लग जाए, मेरे पास पैसे हो, मेरे पास धन दौलत हो, मेरा रुतबा हो, मेरा नाम हो। एक भगत वो होते हैं कि मुझे सिद्धि मिल जाए बस किसी प्रकार से, सिद्धि सिद्धि सिद्धि, उनको सिद्धि की लालच लालसा लगी रहती है। सिद्धि करके क्या भाई दुनिया में आग लगानी है तुम्हें। जो परमात्मा की प्राप्ति करना चाहता है, जो भक्ति की प्राप्ति करना चाहता है, वो भगवान के लिए रोता है कि हे भगवान मुझे पता नहीं आपके दर्शन कब हो, हे भगवान पता नहीं आप कब मेरे साथ गुरु रूप में चलो, कब मेरे साथ पिता रूप में चलो, कब मेरे साथ माँ के रूप में चलो और मुझे प्यार करो। क्यों? क्योंकि वो संसार से जिनका मोह उठ जाता है, जिनको संसार का पता चल जाता है कि ये संसार कैसा, जो संसार से दूर हो जाते हैं वो भक्ति में अपने आप चले जाते हैं। और जब आपका भक्ति में मन लगने लग जाए तो सबसे बड़ा संकेत यही होता है कि परमात्मा ने आपको चुना है। अब भगवान ने आपकी बाँह पकड़ ली है तो आप जो मंत्र का जाप कर रहे हो नित्य प्रति करते रहो, आपको अनुभव निश्चित ही होंगे और बहुत ज़रूर होंगे। तो जो इंसान विश्वास के साथ कार्य करता है उसके सभी कार्य बनते हैं। तो आशा करते हैं जानकारी पसंद आई होगी। सभी को जय माता की।